Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे Rabdi Cake. ये देखिए हमारा केक कितना सॉफ्ट बना है, कितना स्पॉन्जी बना है, ये देखिए। तो बहुत ही शानदार रेसिपी है और बहुत ही सरल तरीका है इसे बनाने का। आपके घर में अगर माइक्रोवेव नहीं है, Oven नहीं है, तो भी आप ये केक बना सकते हैं। और अगर मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोलूँ तो माइक्रोवेव या Oven से ज़्यादा अच्छा केक कुकर या कढ़ाई में बनता है। आप अपने घर में किसी भी बर्तन में केक बना सकते हैं। इसके लिए आपको स्पेशल टाइप का केक मोल्ड नहीं चाहिए, कोई भी स्पेशल टाइप का बर्तन नहीं चाहिए। अगर आपके पास भगोना है आप उसे उसमें बना सकते हैं। अगर आपके पास कोई गहरी सी थाली आप इसे उसमें बना सकते हैं। किसी भी चीज़ में इस केक को बना सकते हैं। केक बनाना बहुत ही आसान है। इस केक को हमने बिना अंडे के बनाया है, ये Eggles Cake है और सारी चीज़ें वही हैं जो हमारे घर में होती ही हैं। तो रेसिपी के साथ बने रहिए और पसंद आए तो like comment share करके subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही अमेजिंग रबड़ी फ्लेवर्ड केक बनाना। तो चलिए शुरू करते हैं। केक बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हाफ कप refined oil, उसके बाद लेंगे हाफ कप condensed milk यानी कि मिल्क मेड, और साथ ही साथ आधा कप लेंगे ताज़ा दही। तीनों चीज़ों की क्वांटिटी आपको सेम लेनी है, कम ज़्यादा बिल्कुल ना करें। इसके बाद हम लेंगे दो तिहाई कप पिसा हुआ चीनी और साथ में है एक चौथाई कप ड्राई milk powder. अगर आपके पास ड्राई milk पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर मलाई का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अमूल फ्रेश क्रीम का। जो भी चीज़ आपके घर में है आप उसे डालकर ये केक बहुत आसानी से बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको ड्राई milk पाउडर ही ऐड करना है। सारी चीज़ें डालने के बाद बिल्कुल ऐसा इसे मिक्स कर लें। उसके बाद जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो यहाँ पर उन्हें ऐड कर लें। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद वन टेबल स्पून मैंने इसमें डाला है इलायची का पाउडर। इलायची का पाउडर थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे तभी इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ ही साथ मैंने इसमें एक पिंच नमक डाला है। एक पिंच नमक क्या करेगा ना, सारा फ्लेवर इन्हेंस करेगा और केक बहुत ही शानदार लगेगा। अब मैंने लिया है maida, तो मैंने लिया है एक cup plus one fourth cup maida. साथ ही साथ मैंने लिया है यहाँ पर वन टीस्पून baking powder. तो जब आप बेकिंग करते हैं तो baking powder ज़्यादा जाता है और baking soda कम जाता है। जितना baking powder आप इस्तेमाल कर रहे हैं उसका हाफ baking soda लगता है। तो यहाँ पर हाफ टी स्पून baking soda डाल दिया है मैंने। अब ये अच्छे से छान लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बेकिंग में ना छानने का जो प्रोसेस है वो करना कंपलसरी होता है। इससे एरिएशन होता है और केक बहुत ज़्यादा स्पॉन्जी बनता है, फ्लफ़ी बनता है, स्पेशली Eggles Cake अगर आप बना रहे हैं तो। सारी चीज़ें डालने के बाद एक ही सीक्वेंस में इसे घुमा ले, बिल्कुल इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर दे। तो यहाँ पर देखिए बैटर को मैंने मिक्स कर दिया है, लेकिन बैटर अभी गाढ़ा है। तो अब हम इसमें दूध डालेंगे। जब आप केक बनाते हैं तो मेजरिंग का ध्यान रखना कंपलसरी होता है। अगर आप बहुत ज़्यादा कुकिंग करते हैं, बेकिंग करते हैं तो तब तो आप अंदाजे से डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप बेकिंग में नए हैं तो आपको मेज़रमेंट लेना ही होगा, तभी आपका केक अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप दूध दूध डाला है इसमें और अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो दूध डालकर अच्छे से मिक्स कर दें और दूध रूम टेम्परेचर वाला ही लें, इसके लिए दूध गर्म या ठंडा बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। अभी मैंने टू टेबल स्पून दूध इसमें और डाला है।
तो दूध डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे और बहुत ही स्मूथ सा बैटर बना लेंगे। तो बैटर जब आप मिला रहे हैं, एक ही सीक्वेंस में मिलाए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है बेकिंग का। तो यहाँ पर देखिए बैटर बिल्कुल अच्छे से तैयार हो गया। हमें बिल्कुल यही बैटर चाहिए, ऐसा ही चाहिए। अब यहाँ पर केक मोल्ड को मैंने रेडी कर रखा है। इसमें बहुत अच्छे से तेल लगा रखा है मैंने और एक बटर पेपर भी लगा रखा है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप दो चम्मच सूखा maida डालकर अच्छे से इस बर्तन में घुमा लें। आप इसे पतीले में या किसी भी चीज़ में बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको प्री हीट करके रखा है कढ़ाई को लो फ्लेम पर टेन मिनट से। इसमें मैं इसे रख दूँगी और ढक्कन लगाकर इसे बेक करेंगे स्लो फ्लेम पर। तो यहाँ पर देखिए 45 टू 50 मिनट्स हो चुके हैं। अभी मैं केक को चेक कर रही हूँ। जब आप कुकर या कढ़ाई में या माइक्रोवेव में केक बनाते हैं तो बार बार खोलकर चेक ना करें। अगर आपके केक का कुकिंग टाइम 40 मिनट है तो 35 मिनट के बाद ही केक को चेक करें, इससे केक अच्छा बनता है। फ्रेंड्स, जब तक केक बिल्कुल ठंडा ना हो जाए तब तक उसे डीमोल्ड करने की कोशिश ना करें, नहीं तो केक टूट सकता है। तो केक को बिल्कुल ठंडा होने दें, उसके बाद डीमोल्ड करें और फिर देखिए रिजल्ट आपको ऐसा मिलेगा। तो फ्रेंड्स, जब बिल्कुल ठंडा केक हो जाए तब आपको आगे का प्रोसेस फॉलो करना है। जैसे कि मुझे भी बटर पेपर निकालना है तो केक बिल्कुल ठंडा हो गया है तो आराम से इसका बटर पेपर निकाल देंगे। और ये देखिए केक बिल्कुल भी नहीं जला है और बहुत ही शानदार बना है। तो आप कुकर या कढ़ाई में बहुत ही बढ़िया केक बना सकते हैं। अब हम केक के लिए रबड़ी बनाएंगे, जिसके लिए आधा लीटर दूध लिया है मैंने। उसमें मैंने वन फोर्थ कप डाला है ड्राई मिल्क पाउडर, लेकिन ड्राई मिल्क पाउडर डालना टोटली ऑप्शनल है। अगर आपके पास ड्राई मिल्क पाउडर नहीं है तो आप इसकी जगह घर में रखा हुआ मलाई या फिर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। उसके बाद दूध को लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लें और इसमें इलायची पाउडर और अपनी चॉइस के हिसाब से मीठा डालकर इसे अच्छे से गाढ़ा कर लें। अभी देखिए फ्रेंड्स, दोनों ही चीज़ ठंडी है, केक भी और रबड़ी भी, तो दोनों का ठंडा होना अनिवार्य है। तो रबड़ी को अच्छे से मिक्स कर लें बिल्कुल ऐसे। अभी ना यहाँ पर एक्चुअली जो केक है इसमें टूथपिक से थोड़े होल हमें करने हैं, तो वो मैं भूल गई थी, बाद में मैंने किया है। तो आप शुरू में ही कर लें या फिर बाद में कैसे भी कर सकते हैं। मेन मोटो ये है कि जो रबड़ी है वो केक के अंदर जाना चाहिए, इसके लिए हमें यहाँ पर इसमें होल करने होंगे। तो मैं भूल गई थी, मैं बाद में करूँगी, लेकिन आप शुरू में कर सकते हैं। और ये जो रबड़ी है इसको इवनली केक के ऊपर पोर कर दें बिल्कुल इस तरीके से। ये देखिए, ये वाला स्टेप जो है आप पहले कर लें, तो मैं भूल गई थी इसलिए मैंने बाद में किया है। इससे ये होगा कि रबड़ी केक के अंदर जाएगी और केक का फ्लेवर बहुत ही शानदार हो जाएगा इससे। तो ये प्रोसेस करना कंपलसरी है। अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स इस पर इस तरीके से डाल दें, बिल्कुल ऐसे जो भी पसंद है वो डाल दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, रबड़ी डालने के बाद और अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद केक कुछ ऐसा लगेगा। जितना बढ़िया ये दिखने में लग रहा है ना, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो यहाँ पर केक तो बनके तैयार है, चलिए कट कर लेते हैं इसे। ये देखिए कितना स्पॉन्जी केक बना है, कितना सॉफ्ट है, नाइफ अपने से ही नीचे जा रहा है, इतना टेस्टी है, देखो कितना बढ़िया है। तो दोस्तों आपके घर में आप जो भी केक खाते हैं ना, लाइक वनीला, चॉकलेट, सारे केक का स्वाद ना फीका होने वाला है एक बार जब आप इसे बना लेंगे तो। तो बनाओ, खाओ और उसके बाद मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये केक की रेसिपी कैसी लगी। बाय गॉड बहुत ही अमेजिंग केक है, आप एक बार इसे ज़रूर बनाइए। ट्रस्ट मी दोस्तों, आपके परिवार की पहली पसंद बन जाएगा ये केक। देखिए फ्रेंड्स, केक बनके तैयार हो गया है। जब आप इसे सर्व कर रहे हैं, हल्की सी रबड़ी इसके ऊपर डालें और फिर ऐसे खाइए। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, बहुत ही अमेजिंग केक है। देखिए इस केक को बनाने के लिए हमने कुछ भी स्पेशल टाइप का सामान नहीं लिया है, हमने सारी वही चीज़ें इस्तेमाल करी है जो हमारे घरों में होती है। आप मैदे की जगह, अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आटे का इस्तेमाल करके इसे बना सकते हैं, और अगर आपके पास ड्राई मिल्क पाउडर नहीं है तो फ्रेश क्रीम या मलाई से आप इसे बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये Rabdi Cake की रेसिपी? ये केक बहुत ही अमेजिंग है, तो must try recipe, please try it. और अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप मुझे मेरे फेसबुक पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching.